हेलो फ्रेंड्स, पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं कि SAARC का फंक्शन क्या था, SAARC क्रिएट क्यों किया गया था, इसका टोटल कंसेप्ट हम लोग समझ चुके हैं। अब हम लोग बात करने चल रहे हैं कि इसमें जो पोटेंशियल फ्यूचर मेंबर कौन-कौन सा है जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं SAARC में, वो हम लोग समझेंगे और साथ में समझेंगे पॉलिटिकल इशू क्या है, ये हम लोग समझेंगे जो SAARC से रिलेटेड है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं k kashyap और प्यारा चैनल आपका I Q Kashyap competitive. समझिएगा पहला बात, SAARC का फुल फॉर्म हम लोग जानते हैं South Asia, South Asian Association for Regional Cooperation होता है और इसका गठन जो किया गया था 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में किया गया था, 8 दिसंबर 1985 में किया गया था। इसमें टोटल नंबर ऑफ जो मेंबर्स हैं, जिस टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज जिसमें मेंबर्स हैं वो 8 हैं और आठवां नंबर जो जुड़ा वो अफगानिस्तान जुड़ा है। ये कब जुड़ा था तो याद रखिएगा 2007 में जुड़ा था। इनिशियली 7 मेंबर थे और 2007 में अफगानिस्तान भी इसमें जुड़ा था। फुल फॉर्म हो गया। अब हम लोग यहाँ पोटेंशियल फ्यूचर मेंबर जो हैं वो कौन-कौन है। पहला चीज़ आप जानते हैं कि SAARC में चाइना और म्यांमार पार्टिसिपेट नहीं किया हुआ है, ये एज अ ऑब्जर्वर है अभी के डेट में। जैसे कि आप जानते हैं कि इसका नाम ही साउथ एशियन एसोसिएशन है, ये जो रीजनल है वो याद रखिएगा। पहला चीज़ हम लोग को याद ये रखना है कि साउथ एशिया के लिए ये इम्पोर्टेंट है। ये सिर्फ वही कंट्री इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो साउथ एशिया में पड़ते हैं। और साउथ एशिया में आप जानते हैं कि इंडिया का जो भी नेबर कंट्री है वो सब साउथ एशिया में ही आते हैं। तो साउथ एशिया में कौन-कौन, अब ने-, नेबर कंट्री कौन सा है तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान। अगर हम लोग बात करें अफगानिस्तान भी है, 106 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है विद the POK. तो पीओके अगर इंडिया का पार्ट अगर इमेजिन कर रहे हैं तो फिर वो भी शेयर करता है। उसके बाद चाइना, उसके बाद नेपाल, भूटान और फिर म्यांमार और फिर बांग्लादेश, श्रीलंका और मालदीव से। तो बल्कि सब जो है SAARC के मेंबर हैं, दो को छोड़ करके, चाइना को और म्यांमार को छोड़ करके। चाइना और म्यांमार SAARC का मेंबर नहीं है, बल्कि जो भी इसका नेबरिंग कंट्री है वो क्या है, इंडिया का नेबरिंग कंट्री वो पार्टिसिपेट किए हुए हैं SAARC में। अब ये चाइना जो है अभी के डेट में ये ऑब्जर्वर के रूप में, म्यांमार भी ऑब्जर्वर के रूप में है। अभी भी ये कौन चीज़ चाइना, ए, म्यांमार जो है कौन चीज़ में ऑब्जर्वर के रूप में है। लेकिन म्यांमार अब जो कहता है कि अब मुझे पार्टिसिपेट करना है। पहला चीज़ इसका इंपॉर्टेंस समझिएगा, SAARC जो बना था अलग-अलग, अलग-अलग कंसेप्ट पे काम करने के लिए, अलग-अलग डेवलपमेंट करने के लिए बना था, जो कि पिछले लेक्चर में पर्पस में हम लोग जाने थे, जिसमें बहुत सारे पॉइंट थे, एग्रीकल्चर पे काम करने के लिए, साइंस और टेक्नोलॉजी पे काम करने के लिए, पॉपुलेशन पे काम करने के लिए और आर्ट एंड पोर्ट में भी काम करने के लिए बहुत सारे कंसेप्ट इसके अंदर में है, दिए गए थे। तो ये इंपॉर्टेंट क्रिएशन तो था ही, और इसका कंसेप्ट था कि आर्मी को भी एक दूसरे से क्या, एक्चुअली इसमें मेन आर्मी का नहीं था, सिर्फ डेवलपमेंट से ही इसका रिलेशन था, लेकिन जो भी इसमें है अपना बॉर्डर का डिस्प्यूट भी सुलझाने के लिए आपस में ये लोग इसमें ही हम लोग क्या कर सकते हैं, बातचीत करते थे SAARC के माध्यम से। तो कोई भी कंट्री चाहता है कि SAARC में क्या हो रहा है जानने का प्रयास करता है, खासकर चाइना। चाइना अगर हम लोग बात करें, अगर इंडिया को अगर इमेजिन करें कि इंडिया अगर उतना डेवलपिंग कंट्री नहीं होता तो पूरे एशिया में नंबर वन पे चाइना होता। आज, अब, आज भी देखिएगा चाइना जो है ट्रेड के मामले में नंबर वन है, यूएस को भी पीछा कर चुका है। अब इसमें समझने की बात यह है, म्यांमार ऑब्जर्वर है, लेकिन अब क्या कहता है कि मैं इसका परमानेंट मेंबर बनना चाहता हूं। अगर ये बन जाएगा परमानेंट मेंबर तो नौवां मेंबर शामिल होगा, लेकिन अभी तक ये नहीं, अपना इंटरेस्ट दिखाया है कि ठीक है मुझे भी शामिल कर लो, और ये अभी तक इसमें शामिल नहीं है। तो फ्यूचर में मे भी ये बन सकता है कॉन्शियस मेंबर ऑफ SAARC. दूसरा नंबर चाइना। चाइना तो जानते हैं कि हर चीज़ में पार्टिसिपेट करने का प्रयास करता है, वो इंटरनल बात जानने का प्रयास करता है कि उसमें चल क्या रहा है। तो ये एज अ ऑब्जर्वर के रूप में अभी है, लेकिन ये भी चाहता है कि इसमें क्या करे, पार्टिसिपेट करे। दूसरा रसिया जो है, रसिया आज भी ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर का काम करता है। आप समझिएगा 2012 में, 12 से पहले ऑब्जर्वर का काम नहीं करता था रसिया। आप जानते हैं कि चला जाता है उधर ऊपर साइड में, नॉर्थ साइड में चला जाता है। ओवरऑल ये नॉर्थ, नॉर्थ एशिया में पड़ता है, नॉर्थ एशिया में पड़ता है। तो ये तो पहला चीज़ इसमें परमानेंट मेंबर तो बन नहीं सकता, तो इसको एज अ ऑब्जर्वर के रूप में इसको ये कहा कि मुझे एज अ ऑब्जर्वर रखा जाए। तो ये 2012 में एज अ ऑब्जर्वर के लिए फॉर्म डाला था और आज भी ये क्या है, आज ऑब्जर्वर के रूप में है, परमानेंट ये मेंबर नहीं बन सकता। लेकिन ये दोनों अभी भी क्या है, ये potential member of the SAARC है, ये बन सकते हैं, ये नहीं, ये ऑब्जर्वर के रूप में है, इतना बात। अब पॉलिटिकल इशू क्या है इसमें समझिएगा। पॉलिटिकल इशू में पहला चीज़ तो आप समझिएगा, जो फर्स्ट सबमिट ऑफ SAARC हुआ था, ये जब ये क्रिएट किया गया था ढाका में, ढाका अफगानिस्तान में, तो उसी समय फर्स्ट सबमिट किया गया था। और कब किया गया था तो यहाँ देखिएगा 1985 में, उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, पहला चीज़। अब यहाँ से इसमें टोटल ऑब्जर्वर, पहला चीज़ समझ लीजिएगा, SAARC में टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वर कितने हैं तो 9 है, ये याद रखने की बात है। इसके बाद नाइन्थ सबमिट 2019 में करना था, कहाँ पे, तो पाकिस्तान में। पाकिस्तान में कहाँ पे, तो इस्लामाबाद में।
इस्लामाबाद में ये करना था। अब देखिएगा 2019 में ही करना था, लेकिन अभी तक ये हुआ नहीं। क्या हुआ, ये कैंसिल हो गया। ये कैंसिल हो गया, क्यों कैंसिल हो गया? क्योंकि यहाँ पे देखिएगा कॉज यहाँ लिखे हैं, Uri attack on the army. आपको पता होगा कि इंडिया जो है, इंडिया का कैंप, इंडिया इंडियन आर्मी के कैंप पे जो कुछ आतंकवादी टेररिस्ट जो थे अटैक किए हुए थे, और पूरे यहाँ पे उरी में, पहला चीज़ याद रखिए कहाँ पे, उरी में, और इस अटैक में बहुत सारे सैनिक मारे गए थे। और उसी पीरियड में ये जो है नाइन सबमिट अफगानी सॉरी पाकिस्तान में इस्लामाबाद में रखा गया था। तो सिंपल सी बात है कि टेररिस्ट जो भी आते हैं पाकिस्तान से आते हैं, तो इसका बाइकआउट करने का रीज़न रहा कि उरी में अटैक किसके द्वारा, टेररिस्ट के द्वारा किया गया था। तो यहाँ पे जो भी इसके मेंबर होंगे वो क्या करेंगे, क्या चाहेंगे क्या आप पाकिस्तान में जाने का, क्योंकि सब लोग जानते हैं कि जो भी टेररिस्ट आते हैं वो कहाँ से, पाकिस्तान से आते हैं। तो कोई भी मेंबर नहीं चाहेगा कि पाकिस्तान का सबमिट किया जाए, ठीक है। अगर कोई भी कंट्री अच्छा होता है तो वहाँ से मिलने, वहाँ से कुछ नया सा रिजल्ट निकलता है। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं कि पाकिस्तान तो कह सकते हैं कि यहाँ फैक्ट्री है टेरर का, तो यहाँ से ये टेरर को भेजा और उस पर उरी में आर्मी पे अटैक हुआ, जिसके कारण से बाइकआउट करना शुरू किया। कौन, मेंबर ऑफ the SAARC. अब उसमें कौन कौन मेंबर थे जो इसका बाइकआउट किए थे, तो पहला चीज़ तो इंडिया पे हुआ था, तो इंडिया बाइकआउट किया ही था। उसके बाद भूटान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, चार ऐसे कंट्री थे जो इस सबमिट का बाइकआउट किया था। और इस सबमिट को बाइकआउट करने के कारण इस सबमिट को कैंसिल कर दिया गया था। और ये पहली बार एक मंच पे चार ऐसे कंट्री जो सबमिट को चार ऐसे कंट्री मिल करके इसका बाइकआउट किया था। ये देश में पहली, SAARC में पहली बार ऐसा हुआ था। एक कंसेप्ट। एक और बात यहाँ से समझिएगा, ट्वेल्थ सबमिट हुआ था जिसमें एक कमेटी क्रिएट किया गया था, सेप्टा, जिसको साप्टा बोल सकते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है South Asia free trade area. जो भी इसके मेंबर हैं और जानते हैं कि अभी के डेट में बॉर्डर टैक्सेस लगते हैं, उसको कम करने के लिए, उस पर रिजल्व करने के लिए, उसका कुछ नया सॉल्यूशन निकालने के लिए इसको बनाया गया था। लेकिन अभी तक इसका कोई रिजल्ट नहीं है, सब जैसा चल पुराना चलता था वैसा ही चलता रहा, ज़्यादा इसका बेनिफिशियल अभी तक नहीं दिखा है। तो याद रखने की बात है कि सेप्टा का फुल फॉर्म होता है कौन सी, South Asia free trade area. ये जो क्रिएट किया गया था कौन सा, ट्वेल्थ सबमिट के द्वारा ही क्रिएट किया गया था। कब किया गया था, सिक्स जनवरी टू थाउजेंड फोर में, छः जनवरी दो हज़ार चार में इसको क्रिएट किया गया था। और ये क्रिएट किया गया था पाकिस्तान में। ये जो सबमिट ट्वेल्व सबमिट हुआ था पाकिस्तान में ही हुआ था। कहाँ पे, तो इस्लामाबाद में। तो इतना बात अगर याद है तो हम लोग SAARC का ओवरऑल व्यू समझ चुके हैं। फर्स्ट में हम लोग समझ चुके SAARC क्या था, दूसरे लेक्चर में उसका पर्पस समझे थे, और अब हम लोग बात कर लिए कि इसमें पॉलिटिकल इशू क्या था। ठीक है, अभी इसका भूमिका क्या है आप लोग अच्छी तरह से इसको देखोगे तो खास क्योंकि यहाँ पे उतने जो मीटिंग होती है वो साल में एक बार करने हैं, ये होती नहीं, जिसके कारण से इसका ये अभी SAARC ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। लेकिन ये संस्था जो बनाई गई थी, एक कमेटी बनाई गई थी, ये कह सकते हैं संस्था, कमेटी नहीं, ये संस्था जो बनाई गई थी ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और ये अगर सही ढंग से काम करे तो अपने नेबरिंग कंट्री को डेवलप किया जा सकता है बाय द यूजिंग SAARC संगठन। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक एंजॉय करें और पढ़ाई करें।